हम दुकान पर काम करते हैं मालिक हमार को यही कह रहा भई अपना रा कहीं और देख लो मेरे पर तुम्हारा खर्चन उठा जाता कम से कम परसांस यह तो कहोगे भई निच्चे का पैदल का तो रा खोलते हैं अपने कानों में किसी को किसी से कोई मतलब नहीं यह पूल की वाजा से हमारी मारे कीड को इतना गाटा पड़ रहा है ना तो बिजली के बिल दिया जा रहे हैं और रोटी खाने को नहीं मिल रही है अगर यह रस्ता खूल जाए पैदल जाने वाले यह सेकल जाने वाले मोडर सेख वाले यहां से राम से चले तो जाए छे मिन्ने हो गए हैं पानी कठे हो यह को अगर डीसी साहब कहते हैं सफाई हो जेगी यह तने दुना बोटा मंच्छर काटता है एक प्रफ चल पूल बना रहे हैं कम सब्सक्राइब दूसरे तरह का खुल देज़े तंसरा हम थोड़ा खाव वो तो लोगों को रहत तो मिलेगी आने जाने के लिए प्रिया घर घरिदारों क्या आप अपना घर लेने के लिए सोच रहे हैं अगर हां तो अपने घर का सपना समय से पेले पूरा करने के लिए एम्पीरियम से ही घर लेना क्योंकि एम्पीरियम पिछले कई सालों से लगातार समय से पेले पूर्जेशन दे रहा है चाहे लेना हो फ्लोर या विला या ही लेना हो प्लॉट आपको सब मिलेगा समय से पेले आधुनिक सुविधाओ और बेतरीन क्वालिटी के साथ वो भी किफायेती दाम पे इसलिए जब भी अपना घर हो लेना एम्पीरियम से ही लेना तस्वीरे आप देख रहे हैं पानीपत के असंदरोड अंडर पास की जिसे चोड़ा करने का काम किया जा रहा है लेकिन अब ये काम काफी धिमीगती से चल रहा है जिसकी वज़ा से लोग काफी परेशान है ना सिर्फ रहागीर बलकी दुकानदार भी काफी परेशान है लोगों का कहना है कि अंडर पास बंद होने की वज़ा से लोगों को अपनी जान जोखी में डाल कर रेलवे टैक को पार करना पड़ता है इतना ही नहीं अगर वहां से वो जाते हैं तो उनका चालान भी होता है तो ऐसे में आज सभी दुकानदार और आसपास के लोग एकठा हुए और मांग की है कि इस अंडर पास को इतना खोल दिया जाए कि कम सी कम पैदल लोग जा सकी तो इस वज़े से गवर्मेंट से अपहील करेंगे कि इसको जल्दी से जल्दी प्रोजेक्ट को पूरा किया जाए यह पूल की वज़ा से हमारी मारी किड को इतना गाटा पड़ रहा है ना तो बिजली के बिल दिया जा रहे हैं और रोटी खाने को ने मिल रही है और उपर है जाए तो पुलिस वाले वाखर हो जाते हैं आज बाबू चलान कट वालों पहले इदर रस्ता है अगर यह रस्ता खूल जाए पैदल जाने वाले यह से राम से चले तो जाए छे मिन्ने हो गए हैं पानी कठे हो यह को अग्डी सी साहाँ कहते हैं सफाई हो यह प्रशाशन है बस जो हो जे धियत चीक है प्रशाशन भी काम करता है जब एदे कोई आता खी करता है इसलिए मैं ही रस्ताwał पर देख सकते हैं कि पहले यहां पर बरसात का पानी कई कई दिनों तक खड़ा रहता था जिसके चलती इसको चूड़ा किया जा रहा है ताकि ना सिर्फ जाम से मुक्ती मिले बलकि पानी भी गंदा यहां पर इकठा ना हो आपको बता दे कि शहर में पांच अंडरपास बनाए जाने हैं जिसका कारिये चल रहा है हलाकि बात अगर असंदरोड अंडरपास की करे तो यह अंडरपास तीन कालोनियों को आपस में एक साथ जोड़ता है और हर रोज हजारों लोगों को रेलवे ट्रैक पार कर दूसी तर करेंगे उसके बावजूद इन्होंने यह पुल तो बना दिया लेकिन रस्ता भी तक नहीं खोला जिसकी हमें एस्वीदा हो रही है पूरी मार्केट में कहीं पर भी काम देखने को नहीं मिलेगा यह सब दुगांदर भाई कठे हुए हैं और यह इसलिए कठे होगे हैं कि सब कठे हो कठे हो कर दो बात जो आगे की जाएं कि अधिक भूला है सब को बोला लेकिन अपने कानों में रूप किसी को किसी से कोई मतलब नहीं आप शकर नहीं तो है आरशाइब बैंक की माई देनी है इसकी एमाई देनी इसकूल फीज देनी लट पर टारहा खर्चे काम इसा इसा ऑली को दों बचे हैं अब रात कों या तो काला कच्छा बन जी शमया है किया तौह यह तो मामुली आदमी रात को रात कों काला कच्छा बने की सोच घर जे रहे हैं dave i UK cud यहां भी सताने लग जाएगा तो ज्यादा कम कहना ओठीक रहेगा लें मामला बहुत खराब है यहां पर छे में नोगे पूरे यह रास्ता बंद कर रखा है दुकान नोप अम दुकान पर काम करते हैं मालिक हमार को यह कह रहा भाई अपना रहा कहीं और देख लो मेरे तुम् कई आदमी तो यहां से पूर के उपर से टपने के चकर में कोई पिछे कलाबादी खा रहा है कोई उधर कलाबादी खा रहा है किसी कई आदमी होगे तो कम से हम दस आदमी होगे तो सर्फ हूट तो यह मने देखे दर सी जाते हैं वे कहते हैं डाक्टर की दुकान पर कहा है तो दूसी तरफ उनके चलान भी किये जाते ही तो ऐसे में उन्होंने आवाज उठाई है कि इसे या तो जल्द बनाया जाए या फिर एक तरफ का रास्ता खोल दिया जाए ताकि पैदा लोग यहां से गुजर सके और उन्हें डेलवे टैग भी पार ना करना पड़ा तो आप से पील इस वीडियो को आप जादा से जादा शेयर जरूर करें वह सो पानी पत के लिए बेरो रिपार्ट